तो दोस्तों, आज हम बिटुमिन के फाइनल टेस्ट के बारे में बात करते हैं। दोस्तों, Study hub चैनल में आपका स्वागत है। तो आज हम देखेंगे कि जो हमारा बिटुमिन जो डामर में यूज होता है रोड कंस्ट्रक्शन के, तो उसमें जो heating test होता है, यानी कि heating test क्या होता है, यदि कोई हमारे पास बिटुमिन सैंपल है और वह बिटुमिन सैंपल हीटिंग के दौरान ज़्यादा मात्रा में एवोपरेट हो जाता है या लॉस ऑफ हीटिंग आ जाता है उसमें बाई वेट, तो वो जितना ज़्यादा लॉस हमारा हीटिंग से होगा उतना हमारा बिटुमिन पुअर क्वालिटी का है, यानी कि उसकी क्वालिटी अच्छी नहीं है। तो इसी को चेक करने के लिए हमारा जो एक टेस्ट होता है उसका नाम है bitumen loss on heating test. आइए दोस्तों, उसको कैसे कंडक्ट किया जाता है इसको समझते हैं। तो इसमें क्या होता है, जो बिटुमिन मटेरियल जो होता है इसको क्या किया जाता है, हीटेड किया जाता है और फिर उसका वेट किया जाता है। ठीक है, तो इसमें कुछ नहीं होता है, इसमें एक, एक छोटा सा, एक छोटा सा कंटेनर टाइप का होता है, इसमें बिटुमिन फिल किया जाता है। ये हमारा यहाँ पे बिटुमिन सैंपल है और नीचे से इसमें फायर दी जाती है, यानी कि इसमें फ्लेम दी जाती है और इसे एक सौ तिरसठ डिग्री सेंटीग्रेड पर पाँच घंटे के लिए गर्म किया जाता है। यानी कि ये हमारा टेम्परेचर एक सौ तिरसठ डिग्री मेंटेन होना चाहिए और पाँच घंटे बाद, उसके बाद आफ्टर फाइव आवर्स क्या किया जाता है, उसको, उसको निकाला जाता है। तो इस सैंपल का, इस सैंपल का जो इनिशियल वेट था, यानी कि जब हम, हमने इस पे नीचे से फ्लेम नहीं दी थी, आग नहीं लगाई थी, तो उस समय जो इसका वेट होगा उसे डब्ल्यू वन ले लेते हैं, उसको वेट को, उस वेट को सैंपल ले लेते हैं। और फिर, फिर जो आफ्टर हीटिंग तिरसठ डिग्री सेंटीग्रेड पर जो गर्म करने पे उसका जो लॉस आया उसका वेट ले लेते हैं डब्ल्यू टू। अब देखिए दोस्तों, इसका फॉर्मूला होता है percentage of loss. Percentage of loss निकालने के इनिशियल वेट जो हमने फर्स्ट में लिया था W one and final weight जो डब्ल्यू टू आफ्टर हीटिंग के बाद आया था, डिवाइड बाई डब्ल्यू वन। इसके बाद जो परसेंटेज आता है वही हमारा, वही हमारा लॉस होता है। यानी कि ये लॉस परसेंटेज जितना ज़्यादा आएगा उतनी बिटुमिन पुअर क्वालिटी का होगा, यानी कि उतनी बिटुमिन की क्वालिटी ख़राब होगी। तो इस टेस्ट को करने के लिए कुछ अजम्पशन है। इस टेस्ट को करने के लिए जो लेस लॉस ऑफ हीटिंग होता है वो बेटर बिटुमिन होता है, यानी कि जितना ज़्यादा हीटिंग कम होगा, हीटिंग के दौरान जितना ज़्यादा वेट में लॉस कम आएगा वो उतना अच्छा या बेटर बिटुमिन है।
Upon heating penetration value falls, जो फॉलिंग रिडक्शन है नॉट ग्रेटर देन 40%। देखिए दोस्तों, पेनिट्रेशन टेस्ट में मैंने आपको बताया था कि, कि पेनिट्रेशन टेस्ट होता क्या है। तो पहले आप उस टेस्ट को देख लीजिए कि पेनिट्रेशन टेस्ट होता क्या है। तो उसमें जो, जो फॉलिंग है या रिडक्शन है, इसमें इस टेस्ट को कंडक्ट करने के बाद वो 40% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए इसमें रिडक्शन। और this test it carried out by 5 hours, यानी कि 63 डिग्री सेंटीग्रेड पर 5 घंटे तक 63 डिग्री सेंटीग्रेड पर इस सैंपल को गर्म किया जाता है। और जो मैक्सिमम परसेंटेज है इसमें लॉस का वो 1% होता है। Thank you, please like, share and subscribe.